हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में सॉल्व करेंगे class 6 chapter 12 ratio and proportion के Exercise 12.3 का क्वेश्चन नंबर 5। देखिए इसमें लिखा हुआ है जो टेम्परेचर है वो ड्रॉप होता है, ड्रॉप मीन्स डाउन है ना, डिक्रीज हो रहा है, कितना 15 डिग्री सेल्सियस डिक्रीज हो रहा है 30 डेज में। डिक्रीज मीन्स कल जितना टेम्परेचर था उससे कम, आप ये बोल सकते हो, ठीक है। 30 डेज में कितना डिक्रीज हो जाता है, 15 डिग्री सेल्सियस। अगर सेम रेट से डिक्रीज होता रहता है मीन्स इक्वल, जितना कल था एंड उससे पहले जो इक्वल इक्वल डिक्रीज हो रहा है, मीन्स ये कह सकते हैं 1 degree Celsius 2 degree Celsius equal होता है daily. How many degrees will the temperature drop in the next 10 days, अगले 10 डेज में कितना ड्रॉप हो जाएगा आपको ये बताना है, ठीक है। रेट चेंज नहीं हो रहा डिक्रीज होने का, तो ये आपको एज्यूम करना, आप ये मान सकते हो। सॉल्यूशन देखिए, 30 डेज में 15 डिग्री, तो आपको डेज का पूछा है तो डेज रहेगा लेफ्ट में, ठीक है, जो चीज़ पूछी होती है। एंड जिसका देखो 30 डेज का दे रखा था, 10 डेज का पूछा है तो ये लेफ्ट में रहेगा। तो temperature decrease in temperature DECREASE decrease in 30 days, 30 days में कितना टेम्परेचर डिक्रीज होता है एंड वो है 15 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। Therefore temperature decrease, therefore temperature TEMP temperature DECREASE decrease in 1 day, एक डे में कितना टेम्परेचर डिक्रीज हो जाएगा, एक का निकालना है तो क्या करेंगे हम, डिवाइड, तो डिवाइड बाई 30 हो गया, क्योंकि 30 का दे रखा था आपको 15, तो आपको अभी सॉल्व करना है तो अभी कर लीजिए, नहीं तो लास्ट में सॉल्व करना है तो लास्ट में कर लेना, तो दोनों चीज़ें ठीक हैं, ठीक है। हम इतना ही कर लेते हैं, आपसे हम कैलकुलेशन ऐसे ही करेंगे। Therefore temperature decreases in temperature DECREASE decrease in how many days, आपको कितने दिन का पूछा हुआ है, 10 डेज का, ठीक है। तो एक का निकाल लिया आपने 15/30, कैलकुलेशन नहीं किया तो क्या हुआ, फाइंड तो कर लिया ना, ये है। तो ज़्यादा का निकालने के लिए क्या करना है, multiply and it will be in degree Celsius. आप कैलकुलेशन कर लेते हैं, देखिए कितना इजी कैलकुलेशन हो गया, 0 से 0 कैंसिल आउट, 3 1 ज़ा 3 5 ज़ा 15, न्यूमरेटर में क्या बचा 5 इंटू 1, डिनोमिनेटर में 1 है, लिखने का जरूरत नहीं, 5 1 ज़ा 5, 5 डिग्री सेल्सियस आ गया। तो 10 डेज में कितना टेम्परेचर डिक्रीज होगा, it will be 5 degree Celsius. आपको 30 का दे रखा था, 1 का फाइंड किया, उसके लिए डिवाइड, लास्ट में कैलकुलेशन कर रहे हैं, आप वहाँ भी कैलकुलेशन करते हैं तब सॉल्व करते हैं तो भी सेम आंसर आने वाला था। उसके बाद 10 डेज का ज़्यादा का निकालना है, ज़्यादा के लिए हमने क्या किया, मल्टीप्लाई किससे, 10 से, क्यों, क्योंकि 10 का निकालना था, ठीक है। तो टेम्परेचर कितना डिक्रीज हुआ 10 डेज में, 5 degree Celsius. Okay, thank you.